Hi everyone, welcome back to my channel Anshu's corner. मैं हूं अंशु, एक बार फिर से आप सभी के साथ एक नई वीडियो में। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं BSc BiotechnologyCourse के बारे में। इस कोर्स के बारे में मैं कंप्लीट डिटेल आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूं, तो वीडियो को एंड तक देखें, पूरा देखें और अगर पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। BscBiotechnology यानी bachelor of science in biotechnology, जो तीन साल का अंडर ग्रेजुएट कोर्स होता है। जी हाँ, ये एक बैचलर डिग्री प्रोग्राम है जिसमें सेमेस्टर वाइज स्टडी कराई जाती है। This course implements a combination of biology with technology and computers. इस कोर्स में टेक्नोलॉजी के डेवलपमेंट के लिए स्टूडेंट्स को बायोमोलिकुलर प्रोसेस की एडवांस स्टडी कराई जाती है ताकि लोगों की लाइफ एंड हेल्थ को इम्प्रूव किया जा सके। इस कोर्स में स्टूडेंट्स को biological chemistry, microbiology, molecular biology, genetics, analytical techniques, bioinformatics and computer programming की स्टडी कराई जाती है। Now let's talk about the eligibility criteria. BscBiotechnology में एडमिशन लेने के लिए स्टूडेंट्स का ट्वेल्थ पास कंपलसरी है, यानी अगर आपने अपना ट्वेल्थ कंप्लीट कर लिया है मिनिमम 50% मार्क्स के साथ और अगर आपके पास साइंस स्ट्रीम थी यानी पीसीबी या फिर पीसीएम थी, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी या फिर फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ, तो आप BscBiotechnology में एडमिशन ले सकते हैं। अब बात करते हैं एडमिशन प्रोसेस की। इस कोर्स में एडमिशन लेने के दो तरीके हैं, एक है मेरिट बेस्ड, एक है एंट्रेंस टेस्ट बेस्ड। कुछ इंस्टीट्यूट ट्वेल्थ के मार्क्स के बेसिस पर एक मेरिट लिस्ट तैयार करते हैं, तो आप उसके थ्रू भी एडमिशन ले सकते हैं। और कुछ इंस्टीट्यूट का एक एंट्रेंस टेस्ट हो सकता है जिसको हम एप्टीट्यूड टेस्ट भी बोलते हैं। तो ये डिपेंड करता है इंस्टीट्यूट टू इंस्टीट्यूट। आप जिस कॉलेज से करना चाहते हैं आप वहां पर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, विजिट कर सकते हैं, उनसे इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं उनके एडमिशन प्रोसेस के बारे में। हर एक इंस्टीट्यूट की ऑफिशियल वेबसाइट होती है। आप जिस भी इंस्टीट्यूट से इस कोर्स को करना चाहते हैं आप उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं, वहां पर कांटेक्ट कर सकते हैं और किस कॉलेज के एंट्रेंस कब होने वाले हैं, उनका एप्लीकेशन फॉर्म कब फिल होना है, ये सारी इन्फॉर्मेशन आप उनसे ले सकते हैं और उनका एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने के बाद आप एंट्रेंस टेस्ट दे सकते हैं अगर किसी इंस्टीट्यूट में एप्टीट्यूड टेस्ट कंडक्ट कराया जाता है। अगर मेरिट लिस्ट के बेसिस पर एडमिशन मिलता है तो उसमें एंट्रेंस टेस्ट की जरूरत नहीं होती। तो ये दोनों ही तरीके हैं BscBiotechnology में एडमिशन लेने के लिए। इसके अलावा डीयूईटी ये एक बहुत ही फेमस एंट्रेंस टेस्ट है। जी हाँ, दिल्ली यूनिवर्सिटी एंट्रेंस। तो अगर आप चाहते हैं कि दिल्ली यूनिवर्सिटी से आप इस कोर्स को करें तो आप डीयूईटी का ये एंट्रेंस टेस्ट दे सकते हैं। ये एक ऑब्जेक्टिव टाइप एंट्रेंस टेस्ट होता है जो कि टू आवर्स का होता है इसका ड्यूरेशन, और इंग्लिश लैंग्वेज में ही ये एग्जाम होता है।
सो, आप उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जा सकते हैं, एप्लीकेशन फॉर्म कब आते हैं इसके बारे में सर्च कर सकते हैं, आप फॉर्म फिल कर सकते हैं और ये एग्जाम अगर आप क्रैक कर लेते हैं तो आप दिल्ली यूनिवर्सिटी से BSc Biotechnology का कोर्स कर सकते हैं। इसके अलावा काफी ऐसे इंस्टीट्यूट कॉलेज भी होंगे जहां पर आपको एंट्रेंस बिना किसी एंट्रेंस के या मेरिट लिस्ट के भी एडमिशन मिल जाता है, यानी कि आपको डायरेक्ट एडमिशन भी मिल सकता है। सो जिस भी इंस्टीट्यूट से आप करना चाहते हैं आप उनके बारे में इंफॉर्मेशन लें, वहां विजिट करें। अब हम बात करते हैं फीस स्ट्रक्चर की कि इस कोर्स को करने के लिए कितनी फीस लगती है। सो आपको बता दूं कि हर एक कॉलेज, यूनिवर्सिटी और इंस्टीट्यूट की जो फीस होती है वो डिफरेंट होती है। हम किसी एक इंस्टीट्यूट से दूसरे इंस्टीट्यूट की फीस को कंपेयर नहीं कर सकते हैं, लेकिन फिर भी एक एवरेज जो फीस है वो मैं बता देती हूँ कि टोटल थ्री इयर्स का ये कोर्स है, तो इसमें आपका दो से तीन लाख तक का फीस लग सकता है, इससे ज्यादा या कम भी हो सकती है। ये टोटली डिपेंड करती है institute to institute. So fees structure के बारे में आप जिस इंस्टीट्यूट से करना चाहते हैं आप उनसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, वहां विजिट कर सकते हैं और उनकी फीस स्ट्रक्चर के क्राइटेरिया के बारे में आप इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। लेकिन एवरेज जो था वो मैं आपको बता चुकी हूँ कि दो से तीन लाख का टोटल फीस BscBiotechnology में लग सकता है। सो गाइस, अब बात करते हैं कि BscBiotechnology का कोर्स कंप्लीट करने के बाद आपके पास क्या करियर अपॉर्चुनिटी रहता है, क्या करियर Scope रहता है, आप कहाँ जॉब करते हैं, किस पोजीशन पर जॉब करते हैं, कितनी आपको सैलरी मिलती है। तो अगर आप चाहते हैं कि आप मास्टर्स करें तो इस कोर्स को कंप्लीट करने के बाद आप एमएससी Biotechnology भी कर सकते हैं। अगर आप जॉब करना चाहते हैं तो आप इस कोर्स को कंप्लीट करने के बाद अच्छी कंपनी इंडस्ट्रीज में जॉब भी कर सकते हैं। सो गाइज, जो स्टूडेंट्स अच्छे कॉलेज इंस्टीट्यूट से BscBiotechnology का कोर्स करते हैं वहां पर लास्ट सेमेस्टर में जब स्टूडेंट्स होते हैं तो कॉलेज की तरफ से ही प्लेसमेंट्स होते हैं, यानी कंपनीज हायर करती हैं स्टूडेंट्स को कॉलेज से ही, तो उसमें आपको अच्छी कंपनी तो मिलती है, साथ ही साथ अच्छा पैकेज भी आपको मिल जाता है। इसके अलावा अगर आपका प्लेसमेंट नहीं होता है तो इसमें बिल्कुल भी परेशानी वाली बात नहीं है, आप खुद से भी कंसल्टेंसी के थ्रू भी जॉब ले सकते हैं या खुद से रिसर्च करके भी आप जॉब ले सकते हैं। काफी सारी फार्मास्यूटिकल्स इंडस्ट्रीज हैं, रिसर्च एंड डेवलपमेंट सेंटर्स हैं, एग्रीकल्चर कंपनीज हैं, मार्केटिंग है कंपनीज हैं, इंडस्ट्रीज हैं, जहां पर आप BscBiotechnology करने के बाद जॉब कर सकते हैं। तो इस तरह की मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज में बायोटेक्नोलॉजिकल जो कैंडिडेट्स होते हैं उनको हायर करते हैं, उनकी रिक्वायरमेंट्स होती है। सो, अगर हम बात करें पैकेज की तो गाइस पैकेज डिपेंड करता है कि आप किस कंपनी में जॉब कर रहे हैं, आप फ्रेशर है या एक्सपीरियंस है। लेकिन अगर हम फ्रेशर की बात करें, यानी कि जस्ट आपने अपना कोर्स कंप्लीट किया है और आप जॉब कर रहे हैं, तो मिनिमम मिनिमम आपको थ्री लाख का पैकेज तो मिल ही जाता है। इसके अलावा डिपेंड करता है कि अगर आप प्लेसमेंट आपका हुआ है कॉलेज से ही और अच्छी कोई कंपनी आई है, बड़ी कंपनी आई है, जैसे सिप्ला हुई, रनबैक्सी हुई, भारत बायोटेक हुआ, तो इसमें आपका पैकेज अच्छा और भी ज्यादा अच्छा मिल सकता है, जैसे फोर टू फाइव लाख का स्टार्टिंग पैकेज आपका हो सकता है। लेकिन अगर एवरेज की बात करूं तो थ्री लाख से एट लाख तक का पैकेज आपको मिल सकता है। बात करते हैं जॉब पोजीशन की, जो प्रोफाइल आपकी क्या रहती है BscBiotechnology कंप्लीट करने के बाद। सो इसमें प्रोफाइल जो रहती है वो है research associate in vitro biology, lab assistant, research analyst, lab analyst, research associate, marketing manager, sales manager.
सो गाइज आज की वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही है तो लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर आए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि ये बिल्कुल फ्री है। और यहाँ पर मैं शेयर करती हूँ एजुकेशनल कंटेंट वीडियोज। जी हाँ, आपको एजुकेशनल अपडेट्स मिलते रहेंगे, कोर्सेज के बारे में इन्फॉर्मेशन मिलती रहेंगी। तो अगर आप भी चाहते हैं कि आपको इसी तरह की हेल्पफुल एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियोज मिलती रहे तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकॉन को जरूर क्लिक करें ताकि आपको मेरी हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। अगर आपके पास भी कोई क्वेश्चन या क्वेरी है, आप किसी कोर्स से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन कर सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगी उनके ऊपर वीडियो बनाने की। इसके अलावा आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें। इंस्टाग्राम का लिंक आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, जल्दी से जाइए और फॉलो कीजिए। और अगर आपके पास भी कोई करियर ओरिएंटेड क्वेरी है, क्वेश्चन है तो आप मुझे डीएम कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगी उसके रिगार्डिंग मैं वीडियो अपलोड करूं। सो गाइस जल्दी मिलती हूँ एक नए वीडियो में। Till then bye bye, take care.